राम राम जी, कैसे हैं आप सब? आप सबका आपके अपने channel village life with Seema में स्वागत है। और आज दिन है शनिवार और इस टाइम पे आठ बज चुके हैं। जिस टाइम से मैंने अपना व्लॉग स्टार्ट किया है तो बस अब अपने जो थे क्लीनिंग का काम था, झाड़ू, पोछा, बर्तन और जो भैंसों का काम है, वो मेरा सारा निमट चुका है, नहा ली हूँ। और अब बनाना है मुझे खाना, क्योंकि आज अष्टमी है और जो कन्या पूजन होगा तो उसके लिए मुझे तैयारी करनी है। तो मैंने सोचा कि चलो एक बार मैं व्लॉग स्टार्ट कर लेती हूँ आप लोगों से मिल करके और फिर अपना जो काम है वो करेंगे। तो चलिए अपना जो काम है वो शुरू करते हैं।
तो यहाँ पर हम सबसे पहले अपना जो चूल्हा है वो जला लेते हैं, क्योंकि मैं सबसे पहले जो खीर है वो बनने के लिए रख दूँगी। खीर में थोड़ा सा टाइम लगेगा और कुछ जो चीज़ें हैं वो हम गैस पर बना लेंगे और कुछ चूल्हे पर बना लेंगे। तो इसलिए मैंने सोचा कि चलो सबसे पहले मैं जो चूल्हा है वो जला करके खीर बनने के लिए रख देती हूँ और उसके बाद अपने बाकी के जो काम देखेंगे। और वैसे तो बोल रहे थे कि जो अष्टमी मतलब कन्या पूजन का जो समय है वो सात बजे तक का है, लेकिन इतना जल्दी नहीं हो सकता था क्योंकि मैं अकेली थी और काम बहुत सारा था। गोबर का भी था, भैंसों का भी था, झाड़ू पोछा बर्तन, फिर दो तीन बार चाय बन चुकी है, बच्चों को मेरी माँ को दूध भी गर्म करके दिया है और नहाई भी हूँ, क्योंकि देखिए खाना बनने से पहले जो सफाई है वो ज़रूरी थी। और बस यहाँ पे जो दूध है वो उबलने के लिए मैंने रख दिया है और यहाँ पे मेरी देवरानी जो चने हैं, चने का जो प्रसाद बनाते हैं वो बना रही है। इसको मैंने बुला लिया था क्योंकि मैं अकेली बहुत लेट हो जाती और फिर मुझे मंदिर में भी जाना था। सबसे ज़्यादा जल्दबाजी हमें ये थी, नौ बजे बुलाया था पंडित ने, लेकिन नौ बजे तक तो कहाँ काम बनना था, दस साढ़े दस हमें हो गए थे। तो बस यहाँ पे जो तड़का है वो लगा दिया है, चने डाल दिए थे और जो मसाले हैं वो डाल रही है। और काम ये बहुत ही जल्दी निपटा देती, मतलब बिल्कुल भी टाइम नहीं लगाती। तो इसी वजह से मैंने सोचा कि चलो मैं उसको बुला लेती हूँ, थोड़ी सी मुझे हेल्प भी मिल जाएगी। और बस अब यहाँ पर मैं जो पूरी है उसके लिए आटा छान रही थी और जो दूध है खीर के लिए वो मैंने पतीले में बदल दिया था क्योंकि वो मुझे छोटी लग रही थी पतीली, तो मैंने सोचा कि चलो इस पतीले में मैं डाल देती हूँ, थोड़ा सा दूध और डाल दिया था। और अब यहाँ पे दूध उबल चुका है तो जो चावल हैं वो मैंने धो लिए थे और अब बस जो चावल हैं वो भी डाल दिए हैं। और थोड़ी देर तक दूध में उबाल आता है तो निकलने का डर रहता है और जो पतीली थी डेगची थी उसमें से भी मेरा दूध निकल गया था, तो अब मुझे ख़तरा था। मैंने सोचा कि चलो मैं थोड़ी देर इसी के पास बैठ जाती हूँ, कहीं फिर से काम ना फैल जाए, क्योंकि अब यहाँ पर दोबारा से मैंने जो पोछा है वो लगाया है, तो इसलिए मैं इसको चला रही थी। और यहाँ पे हो रही है हलवे की तैयारी, घी डाल लिया है और बस उसके बाद जो आटा है वो डाल रही है।
तो चलिए तब तक जो आटा है वो भूनती है, तब तक हम अपने जो दो चार नाम हैं वो ले लेते हैं, क्योंकि आज बहुत सारे बर्थडे हैं, बहुत ही ज़्यादा बर्थडे हैं, तो दो दो चार चार नाम अलग अलग से लेने पड़ेंगे। तो एक कमेंट आते हैं मेरे पास अनिल कुमार की आईडी से, उनके बेटे का बर्थडे है, उनका नाम पूजा है, आज उनके बेटे का बर्थडे है, तो हैप्पी बर्थडे बेटा, भगवान आपको हमेशा खुश रखे, दुनिया की सारी खुशी आपको मिले, भगवान आपको हेल्थ और वेल्थ दोनों दे। एक है विजय कुमार, तो उनके बेटे का भी बर्थडे है आज, तो हैप्पी बर्थडे बेटा, भगवान आपको हमेशा खुश रखे, सारी दुनिया की खुशी आपको मिले। और एक है तेजस्वी डागर, तो उनका भी बर्थडे है, तो हैप्पी बर्थडे बहन, भगवान आपको हमेशा खुश रखे, दुनिया की सारी खुशी आपको मिले। एक है लक्षिता फोगाट, तो उसका भी बर्थडे है, तो हैप्पी बर्थडे लक्षिता बहन, भगवान आपको भी हमेशा खुश रखे और दुनिया की जो खुशी है आपको सभी मिले। और एक है जगत सिंह, तो सताईस को उनके हस्बैंड का जगत का बर्थडे है, जगत सिंह की आईडी से मेरे पास कमेंट आते हैं, तो हैप्पी बर्थडे जगत जी, भगवान आपको भी हमेशा खुश रखें। और हलवे में अभी थोड़ा सा टाइम और लगेगा, और तब तक मैं अपने जो काजू हैं, बादाम हैं और जो गोला है वो काट लूँगी खीर के लिए भी और हलवे के लिए भी। तो यहाँ पे देखिए जो हमारी खीर है वो बन कर के तैयार है। और अब जो काजू बादाम और किशमिश थी और गोला था वो मैंने इसमें डाल दिया है। और यहाँ पर देखिए हमारा जो हलवा है वो बन कर के तैयार हो चुका है, यानी इसने जो कढ़ाई है उसको छोड़ दिया था। और बस अब हम इस हलवे को इसे मैं डिब्बे में निकाल करके रख दूंगी ढक करके, और क्योंकि इसी कढ़ाई में हमें फिर अपना जो पूरी तलने का काम भी करना है, और पूरी इसी कढ़ाई में मैं बनाती हूँ तभी अच्छी बनती है, जो दूसरी कढ़ाई है मेरे पास उनमें अच्छी नहीं बनती हैं बिल्कुल भी। और बस अब यहाँ पे जो आटा है मैं वो गूँथ लूँगी पूरी के लिए। और बीच बीच में मुझे ये भी हो रखा था कि सामान पकड़ाना पड़ता था, कभी कुछ कभी कुछ कभी कुछ। और एक कमेंट आया था मेरे पास डीजे टिंकू की आईडी से, तो उनके बेटे अंश का बर्थडे है, तो हैप्पी बर्थडे अंश बेटा, भगवान आपको हमेशा खुश रखे। एक है प्रिंस सिंह, तो उनके देवर के बेटे रिक्किन का बर्थडे है, तो हैप्पी बर्थडे बेटा, भगवान आपको हमेशा खुश रखे। आपको जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं। और चलिए अब मैं आप लोगों को अपना जो प्रसाद है वो दिखा देती हूँ।
और ये हल्की अच्छी हो गई
और यहाँ पे जो पूरी है वो भी तलना शुरू कर दिया है। तो पूरी का तो ये होता है कि साथ साथ में हम बनाते रहेंगे, और साथ साथ में जो मैं माता का यहाँ पे भोग लगाना मुझे उसके लिए प्रसाद निकाल रही हूँ। और भोग लगाने के बाद बस कन्या को भी बैठा करके मैं खाना खिलाती रहूँगी, और जो मेरी देवरानी है वो बनाती रहेगी। तो यहाँ पे जो हलवा है, खीर है, चने हैं और जो पूरी है वो भी हमने शुरू वाली निकाल ली थी। तो पहले मैं इनको माता को भोग लगाऊंगी और फिर हम ये जो सारा सामान है वो गाय को दे देंगे, और उसके बाद फिर जो कन्या पूजन होगा। तो यहाँ पे जो सारी तैयारी है वो मैंने करके रख दी है, थाली निकाल दी है, बाकी जो काम था वो हमारा हो चुका था। और पूरियाँ ये बोल रही थी कि मैं अकेले ही तल लूँगी दीदी, आप अपना जो काम है वो कर लो।
और ये इस टाइम पे नहा रहे थे, तो मैं इन्हीं का वेट कर रही थी कि ये नहाएं और तैयार होकर के फिर जो नारियल है वो तोड़ना था और उसके बाद फिर हमारा जो बाकी का काम है वो स्टार्ट होगा। लड़कियां आ चुकी थी इस टाइम पे, तो बस अब माता रानी की पूजा करेंगे, भोग लगाएंगे और जो आरती है वो होगी। अम्बे तू है जगदम्बे काली, जय दुर्गे खपर आली, तेरे ही गुण गाए भारती। हो मैया हम सब उतारें तेरी आरती, हो मैया हम सब उतारें तेरी आरती। और बस यहाँ पे हमारी जो पूजा है वो हो चुकी है। बहुत ज़्यादा कट इस वीडियो में मैंने लगाए हैं, सिर्फ जो मेन मेन चीज़ें हैं थोड़ी थोड़ी सी, अ, मिनट की वो मैंने ली हैं, क्योंकि मैंने जब ये क्लिप जोड़ी तो दो घंटे का ये व्लॉग था। दो घंटे में से अब मुझे ये नहीं पता कि ये कितने मिनट का बनेगा, तो बहुत मुश्किल हो जाता है। और कुछ चीज़ें ऐसी होती है जो, अ, मतलब ना चाहते हुए भी कट करनी पड़ जाती हैं। तो यहाँ पे सभी जो कन्या थी उनके पैर मैंने धुल दिए हैं और पैर धुल करके यहाँ पे बैठा दिया है। और अब ये जो धागा है वो बांध देंगे, एक अलावा बांध देंगे और मैं जो टीका है वो लगा दूंगी।
बस आपका तेरा तिलक रह गया के ताती ताती ला दे ला भाई बस बस। ओ ला दिया रे देख सबर को नहीं आ रहा सारे मुंह पर लगड़ा के।
और एक कमेंट आते मेरे पास नंदिता गुजरी के नाम से, ये वैसे तो उनकी बेटी है, मेरी जो सब्सक्राइबर है उसकी बेटी, तो उन्होंने बोला था नाम लेने के लिए, तो हेलो नंदिता, और नंदिता की मम्मी को भी बोल रही हूँ मैं, हेलो बहन कैसी हो। एक है सोनू बांगर, तो छब्बीस को नेहा का बर्थडे है, तो हैप्पी बर्थडे नेहा, भगवान आपको हमेशा खुश रखे। और एक है मनीष ढांडा की आईडी से मेरे पास कमेंट आते हैं, उनकी जो ये मेरी जो सब्सक्राइबर है वो है अनु, और उनके बेटे का नाम कसविन है, तो हेलो कैसे हो। एक है प्रदीप शर्मा, तो उनका नाम सुशीला और उनकी भतीजी मनीषा का बर्थडे है, तो हैप्पी बर्थडे मनीषा बेटा, भगवान आपको हमेशा खुश रखे, दुनिया की सारी खुशी आपको मिले। एक है वंदना वालिया, तो उनके बेटे का बर्थडे है, जय नाम है उनका, तो हैप्पी बर्थडे जय, भगवान आपको हमेशा खुश रखे, दुनिया की सारी खुशी मेरे बच्चे को मिले। एक है बलराज चहल, उनके भाई का बर्थडे है रमन का, तो हैप्पी बर्थडे रमन, भगवान आपको हमेशा खुश रखे। एक है सुमेर सिंह, तो सताईस में उनके बेटे सुधीर का बर्थडे है, तो हैप्पी बर्थडे सुधीर, भगवान आपको भी हमेशा खुश रखे और दुनिया की सारी खुशी आपको मिले। एक है प्रमोद कुमार, तो उनके भाई का बर्थडे है, तो हैप्पी बर्थडे, भगवान आपको हमेशा खुश रखे। तो जिनको भी मैंने बर्थडे विश किया सभी को जन्मदिन की ढेरों शुभकामनाएं। माता रानी आप सबकी इच्छा पूरी करे और जीवन में हर खुशी आपको मिले। तो यहाँ पे देखिए जो प्रसाद है वो हमने सबको दे दिया है, यानी खाना डाल दिया था सभी को, मेरी मौसी ने डाल दिया था और मैंने, अ, कन्याओं को दे दिया है। तो बस अब जो सभी कंजक हैं, भैरव बाबा हैं, वो अपना जो खाना है वो खाएंगे, प्रसाद लेंगे। और सच बताऊं माता रानी की ऐसी कृपा हुई कि जैसा मैंने सोचा था उससे भी कहीं बढ़ कर के हुआ सब कुछ, क्योंकि पूरे जो नवरात्रे हैं वो मेरे इतने अच्छे गए हैं। शुरू नवरात्रे से मैंने अपना जो इस काम स्टार्ट किया था और आखिर नवरात्रे पर जो मैं सारी जो चीज़ें मैंने सोच रखी थी, जो मैं करना चाहती थी, कई दिनों से मेरा जो काम है वो पेंडिंग पड़ा हुआ था, तो सारी चीज़ बहुत अच्छे से गई और जितना सोचा उससे भी बढ़कर हुआ। तो सच में पहली बार हुआ है ऐसा और बहुत ही अच्छा फील कर रही हूँ मैं करके जितना भी मेरे से हुआ, थोड़ा बहुत जितना भी दान पुण्य हुआ और पूजा पूरे नवरात्रे में मेरा कभी कुछ कभी कुछ कभी कुछ, हर रोज़ मतलब कुछ ना कुछ ज़रूर हुआ। कोई भी दिन ऐसा नहीं गया कि इस दिन नवरात्रों में कुछ नहीं था। तो सच में बहुत ज़्यादा अच्छा लगे और माता रानी की कृपा आप लोगों पे भी बनी रहे। मेरे जो भी प्यार करने वाले हैं, जो भी सब्सक्राइबर हैं, मेरे जो भी व्यूअर्स हैं, जो मुझे इतना सपोर्ट करते हैं, सभी की ज़िंदगी खुशियों से भरे, भगवान आपको हर सुख दे। और हमसे नफ़रत करने वालों को भी, हमारे चैनल से नफ़रत करने वालों को, डिसलाइक करने वालों को, नेगेटिव कमेंट करने वालों को भी माता रानी सद्बुद्धि दे उनको और उनकी भी जो ज़िंदगी है वो खुशियों से भरना। सभी बच्चों ने जो भोजन है वो कर लिया है और अब बस जाते टाइम पे जो भी हम देते हैं इनको दक्षिणा में फ्रूट होता है, कुछ गिफ्ट होता है और चुनरी और जो प्रसाद हम देते हैं तो वो भी चीज़ें मैं दे दूँगी। और सभी बच्चे बहुत खुश होकर के गए, सभी ने पेट भर कर के खाना खाया, बहुत अच्छा लगा खाना खिला करके बच्चों को। और माता रानी की ऐसी कृपा हुई, क्योंकि कई बार क्या होता है ना, कन्या मिलती नहीं है, पूरी कन्या नहीं होती है, क्योंकि अब लोग थोड़ा सा इन चीज़ों में भी ना गलत विश्वास रखते हैं, जैसे कई नहीं भेजते हैं कई लोग। और कई बार क्या होता है कि दूसरे के घर पे चली जाती हैं, तो टाइम पे मुझे मिल गई और अच्छा, और भी अच्छा ये हुआ कि मुझे जितनी मुझे चाहिए थी उससे भी ज़्यादा मेरे घर पर कन्या और जो भैरव बाबा थे वो आए। तो बस बच्चों को भेजने के बाद फिर मैंने अपनी माँ को खाना दिया और रोटी के लिए मैं बोल रही थी तो मेरी माँ ने कहा कि नहीं सीमा, मुझे इतनी ही भूख थी कि जो खीर और हलवा है वो खा लिया तो उसी से पेट भर गया है। तो मैंने सोचा कि चलो कोई बात नहीं, मैं टोहाना से आने के बाद जो रोटी है वो बना दूँगी आपके लिए, मेरे काका के लिए मैंने रख दी थी और जिसको भी मुझे प्रसाद देना था सबको मैंने प्रसाद दे दिया था। और फिर अपना वो काम निपटाने के बाद हम चल पड़े टोहाना, क्योंकि वहाँ पर हमें आज मंदिर में भी जाना था। आप लोगों को पता है वहाँ पे भी हमने जो अखंड जोत है वो जलवाई थी, तो वहाँ पे भी जाना ज़रूरी था। और वहाँ पर जाने की जल्दबाजी में मैंने बहुत कुछ जल्दी जल्दी से किया था, फिर भी हम काफ़ी लेट हो चुके थे।
साढ़े दस का टाइम लगभग हो चुका था। तो यहाँ पर मंदिर में हम पहुँच चुके हैं और यहाँ पर अपना काम करने के बाद फिर चले गए थे हम दूसरे मंदिर में। पंडित जी ने भेजा था, वहाँ पर भी कुछ काम था हमें, वो भी मैं आपको दिखाऊंगी, बताऊंगी। तो अब हम जा रहे हैं जो दूसरा मंदिर है यहाँ पर पास में ही, पंचमुखी शिव मंदिर जोहड़वाड़ा। तो अब उसमें जाएंगे और सब लोग आगे आगे हैं, हम माँ बेटा पीछे पीछे हैं। और यहाँ पर देखिए जय बहुत खुश होता है कुर्ता पजामा डाल करके, बहुत ही ज़्यादा। यहाँ पर हम पहुँच चुके हैं मंदिर में और सच बताऊँ ये मंदिर इतना अच्छा बनाया गया है, बहुत ही अच्छे तरीके से इसको बनाया गया है। और हम बोल भी रहे थे अगर ये किसी बड़े शहर में होता तो सच में एक दर्शनीय स्थल है, मतलब बहुत ज़्यादा भीड़ यहाँ पे लोगों की होती, देखने के लिए आते। जैसे हम कई बार शहरों में जाते हैं, जैसे मथुरा, वृंदावन, ऐसे ऐसे शहरों में हम मंदिर देखने के लिए जाते हैं, तो ये मंदिर भी बहुत ही अच्छे तरीके से बनाया गया है। और बस अब हम अंदर आ गए हैं जहाँ पे पुजारी जी थे और यहाँ पे पूजा हो रही थी, कोई पूजा करवा रहा था, तो बस उसी के लिए जो पुजारी जी हैं वो लगे हुए थे, पूजा करवा रहे थे। और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे नौ की नौ देवी थी और इतना अच्छा लग रहा था देख करके, बहुत ही ज़्यादा, इतने अच्छे तरीके से, बहुत ही सुंदर तरीके से जो मंदिर है वो सजाया गया था। और मैं दिखाऊंगी आपको बाद में, जब मैं बैठ गई थी, अब तो मैं बाहर खड़ी होके थोड़ी सी जो क्लिप है वो निकाल रही थी, जब अंदर गई तो फिर मैंने निकाली थी। यहाँ पे देखिए चार जो माँ है इधर थी और एक बीच में थी और चार फिर इसके दूसरी तरफ थी, तो नौ की नौ जो देवी थी। और सभी के आगे जो जवारे हैं जो वो बोए गए थे, बहुत अच्छे हो रखे थे इनके। और सभी के आगे कलश की स्थापना की गई थी, दिए जलाए गए थे। ये देखिए काल रात्रि, महागौरी और सभी थी, मतलब यहाँ पे जो भी होती हैं।
ओम हरे नमः। ओम इदं फलं मया देवतार्चनं सर्वपापप्रभञ्जनमणि जन्मनि फलं समर्पयामि फलं ते समर्पयामि पूगीफलं समर्पयामि। ओम लवंगाची सहितं समर्पयामि पूगीफलं समर्पयामि द्रव्यं दक्षिणा।
है, हाँ? अरे फेरी बुला माता के बोल, उनको माता मैंने बुलाए दे जल्दी सी
हाथ जोड़
बोलो।
हेलो।
और वहाँ से उठ कर के हम आ गए हैं क्योंकि पंडित जी ने बोला कि अभी मुझे तो टाइम लगेगा, आप वहाँ पे दूसरे पंडित जी हैं उनसे करवा लो। और हमें जो ये काली माता होती है, जय माँ महाकाली, तो इसको जो जीप चढ़ाने के लिए बोला था तो वो ही चढ़ाने के लिए हम आए हैं। तो बस पंडित जी अपना वही काम कर रहे हैं, चांदी की जो जीप चढ़ाते हैं। और मेरे पास इतने कमेंट आते हैं, बहुत ही ज़्यादा कमेंट आते हैं, जिस भी वीडियो में जय का जिक्र हो जाता है ना थोड़ा बहुत, उसी वीडियो पे पता नहीं कितने कमेंट ऐसे आते हैं कि दीदी आप वहाँ पे जो चांदी के जीप है वहाँ पे ये चढ़ा के आओ, मतलब अलग-अलग जगह बताई जाती हैं। तो मैं बताऊँ, मैं कम से कम छः जीभ कम से कम चढ़ा चुकी हूँ। कोई यहाँ पे हमारे शीतला माता है, दो तीन तो हम उसी पर चढ़ा करके आ गए। एक मंदिर में काली माता पे, एक जगह फिर काली माता पे और एक जगह और चढ़ा करके आए थे। और जो गुड़गांव वाले की आप लोग बोलते हो कि गुड़गांव में जो शीतला माता है उस पे आप जो चांदी के जीभ है वो चढ़ा करके आओ, तो वो भी हमें बताई गई थी किसी ने। वो हमने बोला था कि आप जो भी माता का श्रृंगार होता है, नारियल होता है और जो जीभ होता है वो वार करके रख दो और जब आपका बेटा बोलने लग जाएगा तो आप वहाँ पे गुड़गांव जा कर के माता पे चढ़ा देना। और वो हमने रखी हुई है और हम पहले भी चढ़ा के आ जाते, लेकिन आप लोगों को पता है ना ये टाइम कैसा चल रहा है, तो लॉकडाउन के चक्कर में हम नहीं गए।
मम्मी वहाँ चल के बना लाना।
पाड़ लेंगे बेटा, ये खा जाएंगे अपन। <laughs> झूला वो झूला है। नहीं चलोगे तो किलकी मार दूंगा, फिर चलोगे। ठीक है तने पंडित हूँ तो हैं। बोला सुते ना तो जगा ले, जागते ना कौन जगावा है। बोला ये छोरा उन्हें मत है है कि तो तने सारे नु कम है।
ये इसने न्यू मेरा पता नहीं बेहतर लागेंगे ये नहीं सीधा जाइए।
हाँ और डॉक्टर भी इसने नुए को है।
हाँ।
बोला खो रखा है।
ओ वो तो तो बहुत छोटा था यू.
जब तो यू था दो ढाई साल, तीन एक का था।
तीन का होगा।
हाँ तीन का था।
बस एक दिन में ले जाऊंगा इसने।
हाँ
कुछ थेरेपी वाला
दिखा आहा जणू मेरा नहीं सारे राह जाना है। ले तेल चढ़ा जावा।
और यहाँ पर आए हुए थे तो हमने सोचा कि चलो जो शनि महाराज हैं उनको भी तेल चढ़ा करके जाते हैं। और जय के बारे में हम बातें कर रहे थे क्योंकि जिस भी पंडित जी के पास गए, कहीं पे भी गए, स्पीच थेरेपी वाले के पास गए, तो सभी ने ये बोला है। स्पीच थेरेपी वाले ने तो बोल दिया था कि इस लड़के को कोई दिक्कत नहीं है, ये बोलेगा, आप घर पे चले जाओ, मैं वैसे पैसे बनाता रहूँगा, आप लोगों से क्या फ़ायदा है इस चीज़ में। और पंडित जी भी यही <laughs> बोलते हैं कि ये थोड़ा बहुत तो कुछ तो है कमी, लेकिन ज़्यादा ये बच्चा मतलब मन का मौजी है, तो बस यही कारण है इसका। मतलब कहने से तो ये कुछ भी नहीं बोलता है।
माता की। चल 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 चल।
तो यहाँ पे जो कलश यात्रा वो हो रही थी और हम रास्ते में थे, तो हमने सोचा कि चलो आप लोगों के लिए मैं क्लिप निकाल लेती हूँ, अच्छा लगेगा आप लोगों को देख करके, क्योंकि ऐसी ऐसी चीज़ें ना अच्छी लगती हैं। और यहाँ पर देखिए छोटे-छोटे बच्चे बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रहे थे।
राम राम जी। तो इस टाइम पे साढ़े बारह हो चुके हैं और अभी आई हूँ मैं टोहाना से, मंदिर में हम गए थे वहाँ पे। तो अब मैं भी अपना जो प्रसाद है वो लूँगी और लीजिए आप लोग भी प्रसाद खा लीजिए माता रानी का।
तो चलिए एक बार मैं खाना खा लेती हूँ और उसके बाद फिर आप लोगों से बातें करती हूँ। तो खाना मैंने खा लिया है और अब मैं करूँगी बर्तन साफ़ और फिर वीडियो की एडिटिंग भी देखूँगी मैं, क्योंकि जो बर्थडे व्लॉग है उसका जो सेकंड पार्ट है वो रहता है। नहीं टाइम लगा मुझे, कल नहीं कर पाई थी मैं, तो देखूँगी। और थकावट सी हो गई है मुझे बहुत ही ज़्यादा, लेकिन करना है अपना काम भी। तो मैंने सोचा चलो आप लोगों से मिल करके हम वीडियो का एंड कर देते हैं, आप लोगों को बाय बाय बोल देते हैं। और सच में बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है आज, क्योंकि कई दिनों से मैं बस यही हो रहा था, बाहर आना जाना, कभी कुछ करना कभी कुछ करना। कम से कम आठ नौ दस दिन हो चुके हैं आज, पूरे दस दिन हो चुके हैं। बस मतलब अपना वो जो रूटीन होता था डेली का वो हो ही नहीं रहा था, कभी कुछ कभी कुछ कभी कुछ। तो आज सारा निमट चुका है और बहुत अच्छे ऐसे हुआ जो कन्या पूजन था वो भी तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। और जो मंदिर में हमें काम करके आना था वो भी हम कर कर के आ गए हैं। तो बस अब मैं फ्री हूँ, अब अपना वही जो रूटीन है वो होगा और काम थोड़ा सा ज़्यादा हो जाता है सुबह में। तो मैंने जल्दी ही निपटा लिया था आज भी, लेकिन जो अगर वो लग जाती काम वाली तो फिर थोड़ा सा आसान हो जाता, लेकिन उनके वहाँ पे डेथ हो रखी है, इस वजह से वो नहीं आ पाई। तो पाँच छः दिन तो है काम ज़्यादा, फिर तो थोड़ा सा कम हो जाएगा क्योंकि वो कर देगी ना कुछ खाने के बाद, इसलिए। तो बस अब मैं जय को सुलाऊंगी और फिर उसके बाद अपने बर्तन हैं वो साफ़ करूँगी, वीडियो की एडिटिंग का काम करूँगी। तो चलिए मिलते हैं आप लोगों से फिर नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए bye bye. Geetu bye bye कर दे बेटा, Bye bye कर दे, बाय बाय कर।
Bye bye. Bye.
नींद आ रही है इसे अब। <laughs> नींद आ रही है, नींद आ रही है। तो चलिए फिर मैं जय को सुला देती हूँ और आप लोग भी रेस्ट करिए।